पलायन हुआ था उससे कैसे ठिक किया जाएगा इसके लिए अब आपको घाटी से कश्मीरी पंडितों के पलायन की दर्दनाग कहानी जरूर देखनी चाहिए 1987 की कहानी का दर्दनाग अंजाम जब कश्मीर घाटी हिंदू विहीन हो गई 1976 के कॉपीराइट एक्ट के मुताबिक आलोचना टिपपणी न्यूज रिपोर्टिंग अध्यापन और रिसर्च के लिए कॉपीराइट कंटेंट का इस्तमाल हो सकता है ये वक्त 1987 का था जब कश्मीर में विधानसबा चुनाव की तैयारियां हो रही थी कश्मीर में कटरपन थी जमाते इस्लामी यूनेटेट मुस्लिम फ्रंट बनाकर चुनाव लड़ रही थी जो घाटी को इस्लामिक राज्ये बनाना चाहती थी वही अलगावा थी दूष प्रचार शुरू कर चुके थे की चुनाव निष्पक्ष नहीं होंगे उन्यस ओ सतासी की चुनावों में आतंकी संगठन हिजब मुजाहिदीन का संगना सगना सग्यत सलावधीन भी United Muslim Front की टिकट पर श्रीनगर से चुनाव लड़ा था। तब उसका नाम था यूसुफ शहा। United Muslim Front प्रचार कर रही थी कि कश्मीर में उनकी जीत आजादी की मांग की जीत होगी। जबकि कॉंग्रेस, नेशनल कॉंफरेंस और बीडिपी अलग-अलग चुनाव प्रचार कर रही थी। 23 मार्च 1987 को जमो कश्मीर में चुनाव होगी। नेशनल कॉंफरेंस को 40 सीटे मिली, कॉंग्रेस को 26 और United Muslim को सिर्फ 4 सीटे मिली। यूसुफ शाह उर्फ सायद सलावदीन चुनाव हार गया। इसके बाद बुरी तरहां बाखलाई United Muslim Front और यूसुफ शाह ने इंसक प्रदशन शुरू करते। चुनाव के बाद कॉंग्रेस के समर्थन से फारुक अब्दुल्ला मुख्यमंत्री बने। वहीं अलगावदी और United Muslim Front यूवाओं को बरगलाने में काम्याब हुए कि वो चुनाव में धांदली की मज़ा से हारे। यूसुफ शाह के नेता बनने का सपना तूटा तो पाकिस्तान पहुँचकर हिजबुल मुजाहिदी में शामिल हो गया। और उसका नया नाम था सयद सलाउदीर। हिजबुल मुजाहिदी ने कश्मीर में जहाद का एलान किया। और 1989 से कश्मीर में आतंकवाद का दौड शुरू हो गया। मस्जितों से धमक्या मिलनी शुरू हो गयी। कि कश्मीरी पंडित या तो मुसल्मान मन जाएं या फिर मरने के लिए तयार हैं। उदर कटर पंधियों के आगे फारुक अद्दुला ने सरेंडर कर दिया। और कश्मीरी पंडितों का कतले आम शुरू हो क्या। दिसंबर 1989 में कश्मीरी पंडितों के खिलाब जेहाद के एलान के बाद 300 से ज्यादा कश्मीरी पंडितों की गुरूरता से हत्याएं हुई। कई हिंदो महिलाओं को बलाकार के बाद बड़ी बेहनैमी से मारा क्या। बच्चों का गला घोटा क्या। इसके बाद 19 जन्वरी 1990 को साथ हजार से ज्यादा बेबस कश्मीरी पंडितों ने घाटी छोड़ दी। और देखते ही देखते कश्मीर घाटी हिंदू विहीन हो गई। ये 1987 की कहानी का दर्दनाख अन्जाम था। येरो रिपोर्ट जीनी जिया।